अपने भाग्य में कड़ी परिक्षाइं लिए संतोशी देवी अकेले ही अपने दो बेटों का पालन पोछण करती थी उनके मन में अपने बच्चों के लिए सुखी भविश्य की आशाएं थी जो उन्हें कठनाईयों से लड़ने का साहस देती थी बड़े होते होते उनके बच्चे भी मा का कश्ट और अपने हालात समझने लगे थे बड़े बेटे पंकच ने थोड़ा बड़ा होते ही मा का बोज हलका करने के लिए मचदूरी की और दूसरे बच्चों को पढ़ा कर घर चलाने में सहयोग करना शुरू किया मगर ये सिर्फ काम चलाओ रहत थी और परिवार के सुरक्षित भविश्य के लिए ना काफी थी पंकच के मन में भारतिय सेना में जाने और सम्मान पूर्ण जीवन जीने की इच्छा थी मगर कोई मार्ग दर्शन नहीं था फिर उसे यूथ फाउंडेशन और उसके सैन्य भरती प्रशिक्षन कारिक्रमों का पता चला उसने तुरंद यूथ फाउंडेशन का कैम्प जोईन किया और प्रशिक्षन में खूब महनत की यूथ फाउंडेशन के प्रशिक्षन अपनी महनत और मा के आशिरवात से उसे सेना में भरती मिल गई मुझे बहुत कुशी हुए कि मेरा भाई पाउज में हुआ यूथ फाउंडेशन के प्रयासों से एक और परिवार ने सम्मान जनक जीवन जीने का अफसर पाया है झाल